हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो दोस्तों, आज मैं शुरू कर रहा हूं Raj comics में NAGRAJ ke baad series। इस सीरीज़ में तीन कॉमिक्स हैं। पहली नागराज के बाद, दूसरी फ्यूल और तीसरी वीनॉम। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस सीरीज़ की पहली कॉमिक्स नागराज के बाद। हर चीज़ का एक ना एक दिन अंत होना तय है, चाहे वह एक भयानक भक्षक विलेन हो या फिर रक्षक सुपर हीरो। आज नागराज की कहानी अंत पर आ गई है। अच्छाई का पलड़ा एकाएक हल्का हो गया है और मानवों तथा नागों के सामने जीवन का एक दूसरा ही खौफनाक रूप सामने आया है। इस दुनिया को भगवान नहीं चलाता, इस दुनिया को चलाता है ईंधन, फ्यूल। फिर चाहे वो फ्यूल बेजान चीज़ों को चलाने वाला हो या सजीव चीज़ों को चलाने वाला, वह दुनिया को कंट्रोल करेगा। शक्तिशाल शक्तिशाली से शक्तिशाली चीज़ें भी उसके वश में होंगी। नागराज सुपर हीरोज भी। नागराज गया, छोरी मर गया। अब यहाँ पर या तो पुलिस का राज है या हमारा। पुलिस तो हर जगह पर पहुँच नहीं सकती, पर हम पहुँच सकते हैं। आप चुपचाप अपने क्रेडिट कार्ड का एटीएम कोड बता दे, वरना वरना क्या, उसके बाद तुम मुझे मार ही दोगे ना, तो अभी मार दो। ठीक है, मत बता, फिर हम अपनी फीस दूसरी तरह से वसूलेंगे। नहीं, ए, ऐसा मत करना भाई, हमें उस लड़की को बचाना चाहिए। उसे बचाने का मतलब अपनी जान गंवाना है। बैठा रह तू अभी, बैठा रह तू, अभी अभी गांव से आया है, अभी तो कुछ नहीं जानता है। हम सिर्फ इतना जानते हैं भैया कि मुसीबत में पड़े को छोड़ के जो भागे सो महापापी या मुर्दा चुपचाप बैठा रहे। आप बैठे भैया, हम वापस आकर बैठेंगे। हम गुंडन से नहीं डरते। गुंडों से डरता कौन है? पर अगर तूने उस लड़की पर रहम किया तो तू मरा। कोई ना मरेगा भैया, हम अभी आए। वसूलूं? खबरदार। अरे इनको छोड़ दीजिए ना, वरना इनकी बजाय आप बेइज्जत हो जाइएगा। ए भैये भाग ले, क्यों अपनी जान देने पर तुला है? तुम तुम जाओ गार्ड भैया, मैं इससे मैं इनसे निपट लूंगी। अब तो आप हमें भैया बोल दी, अब हम कैसे जाएं बगैर भाई का हक अदा किए हुए। ए भागत, ए भागत कहाँ ससुर के नाती? अब आप टैक्सी ले लें और घर जाएं, पर सड़क पर गाड़ियां तो बहुत कम चल रही हैं। हम जब से गांव से आए हैं खड़ी गाड़ियां ही देख रहे हैं। सुना है पेट्रोल की कमी है। अब मैं तुमको एक सेकंड के लिए भी नहीं छोड़ूंगी, तुमको मेरे साथ ही चलना पड़ेगा। लगता है आपको हमसे <laughs> अरे ये कोई फिल्मी सीन थोड़ा ही था जो आपको हमसे वो हो जाए। अभी तो आप हमें भाई कहीं थी। शड़प, तुम्हारी जान खतरे में, चलो मेरे साथ। पर कहाँ, हम तो ड्यूटी पर हैं। वाह, ये क्या था? नए फ्यूल विनोम पर चलने वाली गाड़ी। अब आओ मेरे साथ। तुम तुम ठीक फील कर रहे हो ना? फील? महसूस? कैसा महसूस कर रहे हो? एकदम बढ़िया है। बड़ा पाप हो गया हमसे। नहीं, रुक जाओ। ठाक! हमने इसको खबरदार किया था। मैंने भी मना किया था, पर वही हुआ जो इससे पहले हज़ारों लोगों के साथ हो चुका है। दुनिया में हर बड़े शहर में यही हो रहा है। मूर्ख, ये नहीं जानता था कि शहरों में जो दूसरों पर रहम करेगा, मौत उस पर रहम नहीं करेगी। अरे, जब नागराज महानगर में पहले इस सांप की भेंट चढ़ गया तो दूसरा कौन बचेगा? अब ज़्यादा आँसू मत बहाओ बहन जी, इसकी मौत पर रहम करके अपनी मौत मत बुलाओ। अब जाओ यहाँ से, मैं संभाल लूँगा। पुलिस आ रही है। मैं मैं चलती हूँ। अगर वे मुझे पूछताछ के लिए ले गए तो गड़बड़ हो जाएगी। तुम्हारी आंखों में आंसू? मरना चाहते हो क्या? अगर पुलिस तुमको गवाह के तौर पर भी ले गई तो तुम्हारे लिए मुसीबत हो जाएगी। दूसरे की मौत पर आंसू कभी मत बहाना, वरना तुम्हारी मौत पर आंसू बहाने वाला भी नहीं मिलेगा। इतनी सी बात भी नहीं जानते क्या? महानगर में नए आए हो? हाँ, मेरे लिए यहाँ की हर चीज़ नई है। तुम मामूली आदमी नहीं लगते। कौन हो तुम? परदेसी हूँ, सिर छुपाने की जगह ढूंढ रहा हूँ। तब तो तुम सही इंसान से टकराए हो। आओ मेरे साथ। यह मेरा घर है, रात भर यहाँ रुक सकते हो। कल मैं तुम्हारे लिए काम का इंतजाम भी कर दूंगी। कैसा काम? मैं एक सिक्योरिटी एजेंसी चलाती हूँ, काफ़ी बड़ी एजेंसी है, उसमें मैं तुमको काम दे दूंगी। अब ज़रा लेटेस्ट न्यूज़ देख लूँ। वीनोम ने आज अपना एक क्रांतिकारी प्रोडक्ट लॉन्च किया है, petrol to Venom converter kit. इस किट को किसी भी पेट्रोल कार में फिट करने के बाद वह कार बिना किसी बदलाव के वीनोम पर चल सकेगी। वीनोम कंपनी के द्वारा मार्केट में उतारी गई ऐसी सात लाख किट एक घंटे में ही बिक गई। आइए सुनते हैं कि इस उपलब्धि पर वीनोम के सीईओ मैक्सिमम मैक्सिम मैक्स का क्या कहना है। हमारा मानना है कि अब पेट्रोल जैसे पुराने ईंधन के दिन लद गए हैं। पेट्रोल अब सिर्फ सेना, हवाई सेवा या शिपिंग तक सीमित कर सिमट कर रह गया है। जल्दी वो भी वीनोम ही यूज करेंगे। यह वीनोम क्या है? और गार्ड किसी नागराज की बात कर रहा था, वह कौन है? वीनोम क्या है ये कोई नहीं जानता। वीनोम एक ऐसा ईंधन है जो एक बूंद में इतनी ऊर्जा पैदा कर सकता है जितना सौ लीटर पेट्रोल करता है, और इसकी कीमत पेट्रोल से दस गुना कम पड़ती है। पर लोगों का पेट्रोल इस्तेमाल ना करने का कारण ये नहीं है। उसका कारण है पेट्रोल के टैंकर और पाइपलाइनों पर आतंकवादियों के बढ़ते हमले और पेट्रोल की क्वालिटी में गिरावट। पूरी दुनिया में कई कारों में आग लग गई है, कई कारों के इंजन गल गए और कई जगह तो पेट्रोल पंपों में ही आग लगने लगी। किसी को पता नहीं था कि गड़बड़ कहाँ हो रही है। तब इस गड़बड़ का पता लगाने के लिए निकला नागराज। नागराज कौन है? है नहीं था, आतंकवाद का जानी दुश्मन था। नाग सम्राट नागराज, मानवता का सबसे बड़ा रक्षक।
ट्रिन ट्रिन, स्पेशल स्क्वाड पुलिस, ये यहाँ पर क्यों आए हैं? कहीं तुमने तो कुछ नहीं किया? किया हो तो मुझे याद नहीं। तुम कहीं छुप जाओ, मैं इनसे निपट लूंगी। ये पर्स तुम्हारा है? ओ गॉड, ये तो तब गिरा था। अगर ये पर्स तुम्हारा है तो पर्स में रखी ये फोटो भी तुम्हारी होगी। कैसे जानती थी तुम नागराज को? जानती नहीं थी। सिक्योरिटी एजेंसी के लिए एक बार बस मिली थी, तभी ये खींची थी। हमें तुम्हारा ब्लड सैंपल चेक करना है, हाथ लाओ। ये ये क्या कर रहे हो? ये कानून के खिलाफ है। हमको कानून मत सिखा लड़की। <clears throat> सॉरी। ये मैं क्या सोच रहा था? यानी हमारा शक सही था, सही था। मेरी तरफ देखो, तुम सभी भूल जाओगे कि तुम यहाँ कभी आए भी थे। यह घटना कभी घटी ही नहीं, और तुम्हारे हेडक्वार्टर पहुंचते ही तुम सबका संबंध टूट जाएगा। खतरा टल गया है, अब तुम बाहर आ सकते हो। बाहर आ जाओ, घबराओ मत, मैं तुमको नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। आ जाओ, मैं तुमको सम्मोहित करके तुम्हारा पास पता करने में तुम्हारी मदद। अरे कहाँ गया वह? छुपा तो इसी में था, मैंने तो उसे जाते देखा नहीं, फिर वह गया कहाँ? कौन था वह? कहीं वह किसी दुश्मन का जासूस तो नहीं था? वह देख चुका है कि मैं एक नागिन हूँ। नागराज के जाने के बाद अनजान दुश्मन अब नागराज के दोस्तों यानी इच्छाधारी नागों को भी खत्म कर देना चाहते हैं, ताकि उनका एक छत्र राज्य हो जाए। उफ, काश नागराज यहाँ पर होता। पर नागराज तो तब मौजूद होता जब कोई छह महीने पहले के समय में जाकर घटनाक्रम को बदल सकता। उस दिन मैं जा सकता जिस दिन स्नेक पार्क की लैब में डॉक्टर करुणाकरण मानो जश्न मना रहे थे। मैं सफल हो गया। मैंने सांपों को पृथ्वी के सबसे खतरनाक प्राणी से सबसे बहुमूल्य प्रजाति में बदलने का रास्ता खोज लिया है। क्या मैं भी आपकी इस खुशी में शामिल हो सकता हूँ डॉक्टर नागराज? आज तुम्हारी आवाज़ भारी लग रही है, अपना गला चेक करवाने आए हो क्या? वैसे अच्छा हुआ कि तुम आ गए, मैं ये खुशखबरी सबसे पहले तुमको ही सुनाना चाहता था। बताइए क्या कारण है इस खुशी का? पहले तुम्हारी समस्या दूर करते हैं, फिर आराम से बैठकर बात करेंगे। बताओ कैसे आना हुआ? सुना है आपने 500 कोबरा सांपों के जहर से एक ऐसा कंसंट्रेट बनाया है जो असर में मेरे जहर के बराबर है। तुम्हारे जहर के बराबर तो नहीं है, पर उसका लगभग सत्तर प्रतिशत ज़रूर है। पर ये तुमने आपने क्यों, आपने बनाया क्यों है? क्योंकि इस कंसंट्रेट से इंसानों को वह फ़ायदा होगा जो उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा होगा। क्या मैं उस अद्भुत कंसंट्रेट को देख सकता हूँ? क्यों नहीं, ज़रूर, सिर्फ पाँच मिनट इंतजार करो। वह कंसंट्रेट एक ऐसी सेफ में रखा है जिसको खोलने में ही पाँच मिनट लग जाते हैं। पर याद रखना, उस विष का असर तुम्हारे विष से एकदम उल्टा है। उसके संपर्क में आए तो तुम्हारी सर्वशक्तियां क्षीण हो सकती हैं। ये देखो, पर इसको छूना मत। इसके अंदर एक खास रेडिएशन है जो तुमको नुकसान पहुंचा सकता है। कुछ सेकंड में भला ये मेरा कितना नुकसान कर लेगा। चलो ठीक है, पर पाँच सेकंड से ज़्यादा नहीं, वरना इसका तुम पर क्या असर होगा ये मैं भी नहीं जानता। कौन?
नागराज? एक और नागराज? असली नागराज। मुझे नहीं पता कि इस वॉयल में क्या है और ये बहरूपिया कौन है, पर इतना ज़रूर पक्का है कि इसका इरादा खतरनाक है। इसके बहकावे में मत आना प्रोफेसर। डॉक्टर, बहरूपिया ये है जो आपके इस आविष्कार को खत्म कर देना चाहता है। सच और झूठ का फैसला सिर्फ़ पाँच पाँच सेकंड में हो जाएगा। ये है असली, आह, ये है असली नागराज, और तुम हो बहरूपिये, पर तुम जो भी हो हिलने की सोचना भी मत, क्योंकि ये स्प्रे किसी जहरीले प्राणी के शरीर में इतनी तेजी, इतनी तेज एलर्जी पैदा करता है कि अगर समय रहते मदद ना मिली तो उसकी जान पर बनाती है। कुछ भी कर ले, पर मुझे ये वॉयल चाहिए तो बस चाहिए, और कोई रास्ता नहीं है। अब मेरे पास भी और कोई रास्ता नहीं है। नागदंत? और और तुम पर स्प्रे का असर भी नहीं हुआ, असंभव। तेरे नागराज की मेहरबानी से इसने मेरे मस्तक में अपना एक सर बैठा दिया था, जिसने मुझे अपनी शक्तियों का प्रयोग करने से रोक रखा था। तड़ाक! मैं तो समझा था कि मिस किलर की मदद से मैंने उसे मार डाला था, लेकिन ये मेरी भूल थी। वो दुष्ट मरा नहीं था, बस कुछ समय के लिए निष्क्रिय हो गया था। पता नहीं कब वो फिर सक्रिय हो गया। इस बार धीरे धीरे मेरे शरीर का विष नष्ट होता चला गया और मैं विषहीन प्राणी बनकर रह गया। पर अब वह सर्प अपनी प्राकृतिक मौत खुद मर चुका है। अब मैं आजाद हूं और मुझे जरूरत है तीक्ष्ण विष की। आह, बड़े दिनों के बाद शरीर में ऊर्जा के दौड़ने का एहसास हुआ है, एक नई सी ऊर्जा। उफ, ये ये क्या हुआ? पर कोई बात नहीं, मैंने इस तीक्ष्ण विष के साथ साथ इसका एंटीडोट भी बना लिया था। वह एंटीडोट उस विष का असर काट, आह, ऐसा करने से पहले मैं तुमको मार दूंगा। डॉक्टर! नागदंत ने सब गड़बड़ कर दी। वैसे गलती इसकी भी नहीं है, नागराज को तो वह यहाँ आना ही था। अब तो एक ही काम किया जा सकता है, इसको उठाकर चुपचाप फूट लेने का, वरना अब पुलिस और मीडिया को आने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। आ गए कमबख्त। ए, कौन हो तुम? रुक जाओ, अपने हाथ ऊपर करो वरना, ना ना, गोली मत चलाना, मैं अपने आप को तुम्हारे हवाले करता हूँ। लो पकड़ लो मुझको, बस गोली मत चलाना। मूर्ख, मुझे अगर मौत भी छूती तो उसका भी यही हाल होता। दो लाशें गिर चुकी थी और किसी एक की लाश गिरने वाली थी। डॉक्टर, डॉक्टर उठिए, इनके लिए मुझे वही एंटीडोट चाहिए जो डॉक्टर लेने जा रहे थे। नागदंत रुक जा, वह एंटीडोट तेरे हाथ नहीं लगेगी, इसे तो मैं ही लेकर जाऊंगा नागराज। अगर ये तेरे पास रहेगी तो मेरी जान हमेशा तेरी मुट्ठी में रहेगी, और अगर इसे पीकर डॉक्टर बच गया तो भी ते मेरी जान सांसद में रहेगी, क्योंकि वह नई एंटीडोट बना लेगा। ओह, इस विष ने तो मेरी सुप्त शक्तियों को जगाने के साथ साथ उनका रूप भी बदल दिया है। उफ, इस कोड़े में तो वाकई ऐसा विष है जिसकी चुभन असहनीय है, और इसका विष मेरी शक्तियों को क्षीण भी कर रहा है। इससे पहले कि कुछ गड़बड़ हो, मुझे एंटीडोट हासिल करके डॉक्टर की जान बचानी होगी। अगर जहर मेरे बदन में है तो एंटीडोट पर भी पहला हक मेरा है। मेरी हर चीज पर तुम्हारा हक है नागदंत। अगर तुम मेरी गर्दन के नीचे से मेरी मिरर इमेज हो। शुरुआत ध्वंसक सर्पों से करते हैं। आह नहीं, ये क्या?
शुरुआत एंटी डॉट से करेंगे। तड़ाक धाड़ भड़ाक भाड़ और अंत होगा तेरी टूटी हड्डियों से भरी लाश के साथ। सुपर फास्ट स्पीड, इस विष ने इसे अद्भुत शक्तियां दे दी हैं। अभी ये मुझको वही शक्तियां दिखा पा रहा है जो इसे समझ में आ पाई हैं, और मुझे लग रहा है कि अभी तो ये सिर्फ शुरुआत है। तुम बहुत तेज जा रहे हो नागदंत, और जो जितनी तेजी से दौड़ता है वह उतनी ही तेजी से गिरता भी है। बस बहुत खेल हो गया नागराज, अब या तो तू अपनी जान मुझे देगा या फिर एंटीडोट देगा। उफ, इसकी तो इच्छाधारी शक्ति भी जागृत हो गई। आह, इसकी फुंकार, इसकी फुंकार मुझे कमजोर कर रही है, मेरी विष शक्तियों को फिर से काट रही है। कैसा विष बनाया है करुणाकरण ने और क्यों बनाया है? इस सवाल का जवाब सिर्फ करुणाकरण के पास था, जो दोहरी मौत के बीच में झूल रहे थे। अंदर से विष उनको मार रहा था और बाहर से दहकती लपटें उनको फिर से झुलसाने के लिए आगे बढ़ रही थी। क्या तू इतना कमजोर हो गया नागराज कि पलट कर वार भी नहीं कर सकता? मैं पहले सोचता हूं, हिस, फिर वार करता हूं, ताकि दुश्मन को सोचने का मौका भी ना मिले। ये जहर पीने का नतीजा है नागदंत। अगर तू जहरीला ना बना होता तो ये स्प्रे पहले की तरह तुझ पर असर नहीं करता। अब तू थोड़ी देर तड़प ले, तब तक मैं डॉक्टर को ये एंटीडोट पिलाकर आता हूँ। मैं तेरे हाथों हुई बेइज्जती से जितना तड़पा हूं, ये तड़प तो उसके सामने कुछ भी नहीं है। कुछ ही पलों में मैं संभल जाऊंगा, फिर तड़पने की बारी तेरी होगी। हे देव कालजई, ऐसी शक्तियां तो मैं भी जागृत नहीं कर पाया हूं। ये कैसा विष बनाया डॉक्टर ने? सोडांगी, शीत कुमार, जाकर लैब की आग को बुझाओ और डॉक्टर को एंटीडोट पिलाओ। परंतु अगर ये एंटीडोट करुणाकरण ने पी लिया तो नागदंत के खिलाफ तुम्हारे पास कुछ नहीं बचेगा नागराज। फिलहाल तो डॉक्टर करुणाकरण को इसकी जरूरत है। वे बच गए तो कई सवालों के जवाब ऐसे ही मिल जाएंगे। मैं इसका पीछा नहीं छोड़ सकता, वरना ये ना जाने कैसा खतरा बनकर वापस आएगा। करुणाकरण की जान तो फिलहाल बच गई थी, लेकिन ये कह पाना मुश्किल था कि उनको होश कब तक आएगा। और अब सिर्फ बेहोश दिमाग को यह पता था कि दुनिया पर एक भीषण खतरा मंडराने वाला था, इसलिए अभी तो एकमात्र खतरा नागदंत ही नजर आ रहा था। आजकल मीडिया में इच्छाधारी नागों के खिलाफ काफी बोला जा रहा है और उसका कारण तुम जैसे सर्प मानव ही हैं। आह, अरे कहाँ गया? आज ऐसी ये खबर और बनेगी नागराज, तेरी मौत की खबर, बिग ब्रेकिंग न्यूज। धम। वह फिर गायब हो गया। मैं यहां हूं नागराज, तेरा जहर खत्म किए बगैर भला मैं कैसे जा सकता हूं? उफ, दीवार से चिपके रहने लायक ताकत भी नहीं बची। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं नागराज के बाद के दूसरे भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।